Hello everyone, welcome back to my channel. Friends देखिए, गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हो गई और गर्मियों में क्या होता है ना कि सब्जियों की वैरायटी ज़्यादा नहीं आती, लिमिटेड सब्जियाँ आती हैं और आजकल तो लॉकडाउन भी है जिसकी वजह से सब्जियाँ हमें मिल भी नहीं पा रही है। तो आप अपने घर में एक बार ये वाला मिर्ची का अचार बनाना, बहुत ही टेस्टी अचार है। आप इसे बनाएंगे ना और जब इसके साथ रोटी खाएंगे तो आपको सब्जी की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। ये इतना टेस्टी होता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये दो मिनट में बनके तैयार हो जाता है। मिर्ची का अचार बनाने के लिए मैंने हल्के तीखे वाली 200 ग्राम मिर्ची ली है। मार्केट में आपको आराम से मिर्ची मिल जाएंगी, थोड़ी सी मोटी होती है साइज़ में और लंबी भी होती है, लेकिन अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप तीखी मिर्ची के साथ ये अचार बना सकते हैं। मैंने हल्के तीखे वाली 200 ग्राम मिर्ची ली है, उनको धोकर सुखाकर यानी कपड़े से पोंछकर बीच में से कट कर लिया है। बिल्कुल इस तरीके से कट करना है आपको। इस अचार के लिए दो मसाले बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पर यह है पिसी हुई सौंफ और यह है पिसी हुई राई यानी कि पिसी हुई सरसों के दाने। तो इन दोनों को आप ग्राइंडर में डाल के पाउडर सा बना लें। तो फ्रेंड्स, अचार बनाने के लिए ना सबसे पहले हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। आप जितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं उस हिसाब से तेल घटा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद तेल अच्छे से गर्म करेंगे, हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे। उसके बाद मैंने हाफ टी स्पून कलौंजी डाला है। कलौंजी से क्या होगा ना, एक अचारी फ्लेवर हमारी मिर्चों को मिलेगा जो कि इसका स्वाद बहुत बढ़ा देगा। उसके बाद हाई फ्लेम कर देंगे और एक मिनट के लिए मिर्चों को भून लेंगे। तो आपको हाई फ्लेम पर ही भूनना है, ओकेजनली चला दें इन्हें, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि लगातार चलाना है, ओकेजनली आप इसे चला सकते हैं। ये देखिए, तो हल्की सी क्रिस्पी हो जाएंगे इस तरीके से और बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो मिर्चों को ना एक मिनट के लिए भूनना है। फिर पिसी हुई राई जो थी वो टू टीस्पून डालेंगे इसमें, टू टीस्पून, और थ्री टीस्पून डालेंगे पिसी हुई सौंफ। उसके बाद वन टीस्पून धनिया पाउडर, नमक एज़ पर टेस्ट, हल्का ही डालें नमक थोड़ा सा भी, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी का पाउडर और हाफ टी स्पून के करीब काला नमक डालें इसमें। बस यही मसाले डालने हैं और कोई मसाला बिल्कुल ना डालें और अच्छे से भून लें। इस टाइम पर फ्लेम आपका मीडियम टू हाई रहेगा जब आप ये मसाले डाल के भून रहे हैं। और अच्छे से मिलाने के बाद इसका ढक्कन लगा दें और लो टू मीडियम फ्लेम पर, अभी फ्लेम लो टू मीडियम रहेगा और एक मिनट के लिए इन्हें पका लें। ऑलरेडी जैसे हमने भुना था तो ये मिर्चें भुन गई थी अच्छे से, ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगेगा, बस मसालों को थोड़ा सा पकाना है। देखिए अच्छे से मिला दें तो ऑलरेडी ये मिर्चें बनके तैयार हो गई हैं, बड़ी जल्दी बन जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मिर्चें बनकर तैयार हो गई है, पिकल हमारा बन गया है। अभी आपको क्या करना है, इस पर नींबू का रस डालना है। तो मेरी मिर्चों की क्वांटिटी 200 ग्राम है और ये तीन से चार दिन ही चलेगी, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं चलने वाली है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसमें नींबू डाला है। लेकिन अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में पिकल बना रहे हैं, लाइक आधा किलो मिर्चों का या फिर वन के जी का, तो आप इसमें नींबू का रस बिल्कुल ना डालें। प्रोसेस सारा यही आपको फॉलो करना है, लेकिन नींबू का रस नहीं डालना है। जब आप इन्हें खा रहे हैं ना, खाते समय अपनी थाली में हल्का सा नींबू का रस इनके ऊपर निचोड़ लें, बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगी फिर। और ये अचार हमारा बनके तैयार हो गया है।
कई बार होता है ना कि खाना खाने का मन नहीं होता, खाना फीका लगता है, ऐसा लगता है कि खाने में तो स्वाद ही नहीं है। उस टाइम पर ये मिर्च आपको बहुत हेल्प करेगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो फ्रेंड्स वेट मत कीजिए, एक बार ये पिकल ज़रूर बनाइए और बनाकर खाइए और उसके बाद मुझे ज़रूर बताना कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी थोड़ी सी भी यूज़फुल लगती है तो लाइक कमेंट शेयर करके सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you.